ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की स्थिति लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से मनुष्य के जीवन में भिन्न भिन्न प्रकार के बदलाव देखने को मिलते हैं। ज्योतिष के जानकारों का ऐसा कहना है कि यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में शुभ परिणाम मिलते हैं, परंतु ग्रहों की चाल ठीक न होने के कारण जीवन में एक के बाद एक कई परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है, इसको रोक पाना संभव बिल्कुल भी नहीं है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। आप पैसों से संबंधित कोई भी जोखिम ना ही लें तो यह आपके लिए अच्छा होगा। घर में मूल्यवान वस्तुओं की सुरक्षा के लिए कोई नया तरीका आप अपना सकते हैं। पिछले कुछ समय में यदि किसी से कोई अनबन हुई है तो उसे सुलझाने का आप प्रयास कर सकते हैं और इस काम के लिए समय अभी सकारात्मक है। आपको सफलता भी मिल सकती है। उलझे हुए मामलों को सामने आने का मौका दे, जब वह सामने आएंगे तभी उनका हल निकलेगा। कोई नई बात सीखने का अवसर आपको मिल सकता है। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में कोई जरूरी कागजी काम आप निपटा सकते हैं। मन में तरह-तरह के विचार आएंगे, उनमें से कुछ विचार सकारात्मक और अच्छे भी होंगे, जिनसे आप खुद में एक नई ऊर्जा महसूस करेंगे। घर में मरम्मत से संबंधित कार्यों में कुछ धन खर्च हो सकता है। अपने विरोधियों से आपको सावधान रहना होगा। आपको अपने बच्चों के स्वास्थ्य की चिंता भी हो सकती है। कोई व्यक्तिगत असफलता आपके तनाव का कारण बन सकती है। जिन समस्याओं का आप सामना कर रहे हैं उनका पता लगाएं और उनका प्रबंधन करें। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। दिन भर आप अधिक व्यस्त रहेंगे। काम धंधों के प्रति आप जो भी योजनाएं बनाएंगे सभी में आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और कार्यक्षेत्र में भी आपको फायदा होगा। मस्तिष्क में कई प्रकार की योजनाएं बनेगी, उसका फायदा आपको भविष्य में मिलेगा। मन में आने वाले कुछ विचार आपके मन में संदेह की स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। इन विचारों का संबंध पुरानी बातों से हो सकता है। थोड़ी बहुत अपने मन की भी आपको सुननी चाहिए। आपसे मिलने वाले लोग आपको कुछ नई बातें सिखा सकते हैं। पैसों के लेन देन में सावधानी बरतनी होगी। पैसों का कोई मामला उलझ भी सकता है, लेकिन यदि आप अपनी सूझबूझ से निर्णय लेंगे तो वह आसानी से हल भी हो जाएगा। कोई भ्रम की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है जिसका समाधान आपको तुरंत मिल सकता है। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में जो जिम्मेदारियां आपको दी गई है आप उनसे दूर भागने का प्रयास कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। काफी समय से आप जिन मुद्दों पर बातचीत से बचते आ रहे हैं, उन्हीं मुद्दों पर जीवन साथी से बातचीत हो सकती है। आप अपने जीवन साथी को किसी बात या गलती की सफाई देने की कोशिश कर सकते हैं। आपको अपना पक्ष शांत और धैर्य से रखना होगा। कुछ समस्याएं आपके सामने आ सकती हैं जिनका आपको समाधान करना पड़ सकता है। कम बोलने में आपकी भलाई है। कम बोलने और अधिक सुनने की आदत आपको डालनी होगी। सामाजिक क्षेत्र में कोई अच्छी सफलता आपको मिल सकती है। आपका मन लोगों के लिए बहुत अधिक उदार रहेगा। प्रेम के लिहाज से अभी आपका समय बहुत अच्छा चल रहा है। कुछ भी बोलने से पहले अपने शब्दों की ओर अवश्य ध्यान दें। राजनीति, कानूनी और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छी सफलता मिल सकती है। दोस्तों, अगर हम धन राशिफल की बात करें तो आप उत्साह से भरा हुआ महसूस कर रहे हैं, लेकिन ऐसे में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ना ले। अच्छे अनुभव पाने के लिए किसी भी काम को अधूरा ना छोड़े। अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए दिमाग को स्थिर रखें। व्यापार संबंधित बैठक या टाइप आपके लिए सहायक हो सकते हैं। रोज की दिनचर्या आपको बोर कर रही है, इसलिए कुछ समय निकालकर अपनी पसंद के कार्य करें। अपने कार्यस्थल पर आपको हमेशा की तरह ही प्रशंसा मिलेगी और तरक्की भी संभावना बन रही है। यह दिन आपके लिए निराशजनक सिद्ध हो सकता है, लेकिन धैर्य रखें। याद रखें कि कल्पनाओं के बिना हम संभावनाओं के उत्साह को खो सकते हैं। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आपको विदेश से कोई खुशखबरी मिल सकती है। आपको काम के सिलसिले में विदेश जाने का अवसर भी मिल सकता है। ये यात्रा छोटी हो सकती है, लेकिन आपके जीवन में इसका बहुत बड़ा फायदा होगा। आप इसकी तैयारी में लग जाएं और अपने बिजनेस कार्ड साथ जरूर ले जाएं। आपके प्रयास आने वाले समय में आपको वित्तीय लाभ देंगे। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल की बात करें तो कानूनी समझौते या फिर टाइप आपको जीवन जीने का एक नए अवसर प्रदान करेंगे। आपके करीबी मित्र आपकी ओर आकर्षित हो सकते हैं, जिसके कारण रोमांटिक संबंधों में नई उत्तेजना का योग बन रहा है। परिवार में संघर्ष या धन की हानि आपको संकट में डाल सकते हैं। खुद को खुश रखने की भरपूर कोशिश करें, क्योंकि व्यस्तता के कारण आपका उत्साह कम हो सकता है। खुद और अपने पार्टनर के लिए दिन को खुशनुमा बनाएं, इससे आपका रोमांटिक रिश्ता और भी अनोखा बनेगा। किसी के प्रति आकर्षित है तो अपने प्यार को व्यक्त करने के लिए समय सबसे शुभ है। दोस्तों, स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो आपके लिए अच्छा होगा कि आप कोई वाहन ना चलाएं, खासकर अगर आप ऊपर से खुले हुए वाहन चलाते हैं। कार में बैठते समय सीट बेल्ट का प्रयोग अवश्य करें और अगर दो पहिया चलाते हैं तो पूरे दिन हेलमेट का प्रयोग अवश्य करें।
तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, इस दिन भूलकर भी ना कटवाएं बाल, वरना घट सकती है आपकी उम्र। अगर आप बाल कटवाने या दाढ़ी बनवाने नाई के पास जाते हैं तो वहां हमेशा पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके ही बैठे। ऐसा करने से आपकी आयु में वृद्धि होगी। साथ ही बाल कटवाने के बाद तुरंत नहाना चाहिए। अगर आप नहीं नहाएंगे तो आपको आयु की हानि का सामना करना पड़ सकता है। सप्ताह के इन दिनों में नहीं कटवाने चाहिए बाल। सोमवार को बाल नहीं कटवाना चाहिए क्योंकि यह दिन भगवान शिव का है। सोमवार को बाल कटवाने से शिव भक्ति की हानि होती है। साथ ही पुत्रवान को इस दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए। मंगलवार को बाल कटवाना अशुभ माना जाता है, इससे आयु की हानि होती है। वहीं गुरुवार को भी हजामत नहीं करवाना चाहिए, इससे धन और मान सम्मान की हानि होती है। शनिवार को बाल कटवाने से आपके जीवन में दुख बढ़ेगा। रविवार भगवान सूर्य का दिन होता है, इसलिए इस दिन बाल कटवाने से धन, बुद्धि और धर्म की हानि होती है। इस दिन कटवाएं बाल तो होगा धन लाभ। अगर आप चाहते हैं कि भाग्य हमेशा आपका साथ देता रहे और आपका कल्याण होता रहे तो बुधवार और शुक्रवार के अतिरिक्त अन्य दिनों में कभी भी बाल नहीं कटवाना चाहिए। बुधवार को नाखून या बाल कटवाना शुभ माना जाता है। इस दिन हजामत करने से धन की प्राप्ति होती है। वहीं शुक्रवार को भी बाल कटवाना अच्छा माना जाता है। इस दिन लाभ और यश की प्राप्ति होती है, इसलिए ध्यान रहे हमेशा बुधवार और शुक्रवार को ही नाखून और बाल कटवाएं। जीवन में आती है कई समस्याएं। महाभारत के अनुशासन पर्व के अनुसार हमेशा ध्यान रखिए कि जब आप सिर पर तेल लगाएं तो उसको शरीर के अन्य हिस्सों पर ना लगाएं। ऐसा करने से जीवन में कई तरह की समस्याएं आती हैं और आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, यह थे बाल कटवाने के कुछ नियम। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।